हेलो स्टूडेंट, आज हम देखेंगे स्टैंडर्ड थर्ड का English grammar lesson number three, the noun means नाम। सबसे पहले हम देखते हैं डेफिनेशन। डेफिनेशन यानी व्याख्या। नाउन के बारे में, नाम के बारे में क्या डेफिनेशन की गई है। A noun is the name of a person, place, animal और थिंग्स। नाम वो होता है जो किसी व्यक्ति को, किसी जगह को, किसी जानवर को या किसी चीज को दिया गया नाम। उसमें सबसे पहले हम देखते हैं common nouns. Common nouns are those name which can be used for all person, animals और थिंग्स। कॉमन नाउन्स उस वहाँ यूज कहाँ यूज किया जाता है जो कि लोग होते हैं, कोई जानवर होता है या कोई चीज होती है जिसको हम कॉमन नाम से उसके जाने जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि पर्सन, अभी पर्सन में जैसे कि फादर है, अपने फादर होते हैं, पापा होते हैं, उनके उनको हम फादर या वडील मराठी में, हिंदी में पिताजी नाम से हम जानते हैं। टेलर, जो दर्जी का काम कपड़े सिलाता है उसे हम टेलर के नाम से जानते हैं। कोई लड़का है तो उसे हम उसका कॉमन नाम से जानते हैं। गर्ल है उसको उसके कॉमन नाम से, जैसे बेबी है, डॉटर है, ड्राइवर है और बहुत सारे ऐसे नाम है, जैसे मदर है, वुमन है, पुलिस मैन है, ये सब। उसके बाद प्लेसेस, प्लेसेस में आता है school, office, zoo, hospital, bank, post office, airport, ETC और बहुत सारे। जैसे स्कूल, स्कूल के भी नेम्स होते हैं। हमें कोई पूछता है कि आप कौन से स्कूल में जाते हो तो हम स्कूल का नाम बताते हैं। ऑफिस के नेम होते हैं जू, जहाँ पर हम अलग अलग तरह के जानवर देखने जाते हैं तो जू के भी नेम होते हैं, हॉस्पिटल के नेम होते हैं वो। उसके बाद थिंग्स, थिंग्स यानी चीजें, चीजें के भी नेम होते हैं, जैसे कि wheat, apple, kite, toy, sofa, pencil, bus, ETC, इनके कॉमन नाम नाउन है। उसके बाद animals, dog, fish, swan, birds, camel, ETC, ये इनके होते हैं कॉमन नाउन। अभी जैसे फॉर एग्जांपल हम लेते हैं डॉग, हमारे घर में पेट एनिमल है, डॉग है, तो हम उसका ना उसे हम डॉग से ही पहचानते हैं। लेकिन अगर वो हमारे घर में पेट है, उसको हम घर में रख रहे हैं तो उसको हम नाम देते हैं, उसे बोला जाता है प्रॉपर नाउन। अभी देखते हैं प्रॉपर नाउन के बारे में। It is a particular name for a particular common noun. क्या होता है, जो कॉमन व्यक्ति होता है या कॉमन जो चीजें होती है, कॉमन जो लोग होते हैं, उनको एक उनके पहचान के लिए पर्टिकुलर नाम दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई मनुष्य है, मैन है, तो उसको हम नाम देते हैं मिस्टर अनिल। अभी कोई लड़का या कोई आदमी खड़ा है तो हम ए मैन ऐसे बुलाएंगे कि उसका नाम होता है, उसकी पहचान होती है, उसके पहचान से हम उसे, उसके नाम से उसे हम पहचानते हैं। जैसे कि मिस्टर अनिल, मिस्टर गांधी, मिस्टर गांधी, मिस्टर आम्बेडकर, ये सब नाम। जैसे कि टीचर, अभी आप स्कूल में आते हो, स्कूल में बहुत सारे टीचर होते हैं तो आप टीचर को उनके नाम से या उसके, उनके सरनेम से पहचानते हो। जैसे कि मिस लुटे मैम है, मिस परिहार मैम है, मिस बंसोड़ मैम है, ये सब उनके नेम है। तो ये हो गया प्रॉपर यानी किसी व्यक्ति को पहचानने के लिए, किसी चीज़ को पहचानने के लिए जो हम उसे नाम देते हैं, उसे कहा जाता है प्रॉपर नाउन। अभी गर्ल है, कोई गर्ल है तो उसको फॉर एग्जाम्पल मैं बता रही हूँ कि बहुत सारी गर्ल्स खड़ी है और वहाँ से किसी एक गर्ल को हमें बुलाना है तो हम क्या बोलेंगे उसे? उसका नाम लेकर बुलाएँगे ताकि वही लड़की हमारे पास में आएँगी। अभी आप क्लास में बैठते हो, क्लास में सभी गर्ल्स बॉयज़ होते हैं, ये हो गया आपका कॉमन नाउन। लेकिन आपके प्रॉपर नाउन भी होते हैं, जैसे कि मुझे किसी लड़की को या किसी लड़के को बुलाना है, कोई एग्ज़ाम्पल उसे पूछना है या उसे खड़े करना है, क्वेश्चन करते हैं तो हम उसका नाम लेकर खड़े करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कोई मेरे सामने कोई लड़की बैठी है, श्रावणी बोलो या फिर समीक्षा नाम बोलो, किसी नाम की लड़की बैठी है तो उसे मैं उसका नाम लेके खड़ी करूँगी और उसे क्वेश्चन बोलूँगी। अगर मैं बोलूँगी कि ये गर्ल खड़ी हो जा, तो सभी गर्ल्स एक दूसरे के मुँह की तरफ़ देखेंगे कि मैडम कौन से गर्ल्स को बोल रहे हैं, इसीलिए उनके हम नाम रखते हैं, है ना। जब भी कोई बेबी हमारे घर में जन्म लेता है तो उसका लोग उसके नाम से जाना जाए, इसीलिए उसके हम क्या करते हैं, नामकरण करते करते ना, उसका नाम देते हैं। वैसे ही बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि टेबल है, स्टिक है, इसको भी हम, जैसे कि अभी मेरे हाथ में देखिए स्टिक है, लेकिन इस स्टिक को भी कलर है। अभी मैंने स्टिक बोली तो बहुत सारे स्टिक आ जाएँगी उसमें, फिर ये कलर है इसमें, ये येलो कलर की है तो इसको भी ये येलो, ये जो ना इसका प्रॉपर नाउन हो गया है ना। तो मैं अगर समझो ये बहुत सारी ऐसी ऐसे अलग अलग कलर की स्टिक पड़ी है और मैं बोलूँगी कि आप वहाँ से एक स्टिक उठा के लाओ, आपने ला भी ली है तो मेरे को वो वाले कलर की स्टिक नहीं चाहिए तो मैं कलर भी बताऊँगी, यानी वो हो गया उसका प्रॉपर नाउन। तो इसी तरह से हम नाम जो होते हैं, हम नाम इसलिए रखते हैं कि लोग या फिर हम जानने, उसको पहचानने के लिए हमें आसानी हो, इसीलिए हम चीजों के या किसी व्यक्ति के प्लेसेस के नाम रखते हैं और उसे नाम से हम जानते हैं। जैसे कि सिटी का एग्जाम्पल लेते हैं, हमारे इंडिया में बहुत सारी सिटीज है, तो कौन सी सिटीज है, हम कहाँ गए थे। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम पिकनिक मनाने जा रहे हैं तो हम ऐसे थोड़ी ना बोलेंगे घर में जाकर कि हम कोई सिटी में जा रहे थे, लेकिन हमें घर में पूछा जाएगा ना कौन सी सिटी में आप पिकनिक के लिए जा रहे हो, तो हो सकता है आप राजस्थान जा रहे हो, जयपुर जा रहे हो, या फिर कोई और दिल्ली मुंबई कहीं जा रहे हो, तो आपको उसका नाम बताना पड़ेगा, तभी तो हमको पता चलेगा कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो ये होता है नाउन, यानी जो किसी प्लेसेस को नाम दिया जाता है। फॉर और जैसे कि हम चीजों के नाम ले लेते हैं।
अभी यहाँ चीजों के नाम जैसे कि वीट है, एप्पल है, काइट है, टॉय है, सोफा है, तो चीजों के नाम जैसे फॉर एग्जाम्पल लेते हैं काइट का। अभी काइट भी बहुत सारे कलर्स की होती है, आप काइट उड़ाते हो, पतंग उड़ाते हो और आप दुकान में काइट खरीदने जब जाते हो तो आपको दुकानदार शॉपकीपर पूछता है कि आपको कौन से कलर की काइट चाहिए, पतंग चाहिए, तो आप कलर बताते हो, यानी वो हो गया उसका प्रॉपर नाउन। टॉय यानी खिलौने, अभी खिलौने में भी बहुत सारे टेडी बियर है, गुड़िया है और अदर बहुत सारे खिलौने होते हैं, तो आपको कौन सा खिलौना चाहिए वो आप नाम लेके बताते हो। सोफा, जो हम घर में बैठते हैं, अभी सोफे भी बहुत बहुत वैरायटी के आते हैं, आते हैं ना, महाराजा सोफा बोलते हैं, कोई लकड़े का सोफा बोलते हैं, तो हम बोलते हैं ना, ऐसे नाम लेकर उनके बताते तो वो हो गए उनके प्रॉपर नाउन। यहाँ तक समझा। अभी देखते हैं ये नाउन के और कौन कौन से नाउन होते हैं। कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन यानी अ ग्रुप और collection of person, animals और things is called collective noun. Collective noun यानी क्या, कोई व्यक्ति, कोई जानवर या कोई चीजों का जो कलेक्शन होता है यानी समूह होता है, समूह होता है उसे कलेक्टिव नाउन बोलते हैं, झुंड जिसे हम बोलते हैं। For example a group of players is called team. For example जैसे कि हमारे इंडिया में क्रिकेट टीम है, अभी क्रिकेट टीम में एक ही व्यक्ति खेलता है क्या, बस सचिन तेंदुलकर या धोनी खेलता है क्या? नहीं, उनके साथ साथ अदर बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं और उन सभी प्लेयर्स को, यानी कितने प्लेयर्स, इलेवन प्लेयर्स होते हैं, इन सभी प्लेयर्स को मिलाकर एक टीम बनाई जाती है और जो जिस प्लेयर टीम में प्लेयर्स होते हैं उसे टीम बोला जाता है। यानी एक ग्रुप में जस्ट दस बारह आदमी का या दो से ज्यादा आदमियों का ग्रुप होता है उसे टीम कहा जाता है। अभी देखते हैं कुछ नाउन्स जो होते हैं काउंटेबल होते हैं, कुछ नाउन्स जो होते हैं अनकाउंटेबल होते हैं। काउंटेबल में जिसे हम एक दो तीन चार में गिन सकते हैं, अनकाउंटेबल में जैसे कि हम उसे मेजर कर सकते हैं, लीटर, किलो, केजी में वगैरह, उसे अनकाउंटेबल नाउन्स कहा जाता है। देखते हैं अनकाउंटेबल नाउन्स में, जैसे कि यहाँ आप अपनी टेक्स्ट बुक ओपन करोगे तो देखो अनकाउंटेबल में और काउंटेबल में क्या होता है, boy, school, pen, student, hospital, table, toilet, tree, book, street, mosquito, dog, lion, zebra, river और ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिसको हम काउंट कर सकते हैं। आपके डेस्क, बेंच, चेयर, आपके घर में कितनी फ्रीज है, ये सब चीजें हम काउंट कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीजें जिसको हम वन टू थ्री में काउंट नहीं कर सकते, जैसे कि है chocolate, flour, wheat, water, oil, rice, metal, bravery, activity, property, truth, liveliness, biology, swimming, theft, movement, cement, ये सब चीजें को हम वन टू थ्री में नहीं काउंट कर सकते, बट इसे हम किलो में या फिर लीटर में, जैसे कि हमारे घर में फॉर एग्जांपल मिल्क वाला सुबह सुबह आता है तो हम उसे क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? एक एक दूध दो दो दूध दो, ऐसे थोड़ी ना बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे? वन लीटर दो, टू लीटर दो, या आधा चाहिए तो आधा, या पाव में भी हम दूध लेते हैं, वैसे भी ऑयल भी है, वाटर भी है, है ना। तो ये हो गया अनकाउंटेबल में, जिसे हम वन टू थ्री में ध्यान रखिए, अनकाउंटेबल नाउन यानी जिसे हम वन टू थ्री में गिन नहीं सकते उसे अनकाउंटेबल बोलते हैं, और जिसमें वन टू थ्री में गिन सकते हैं उसे काउंटेबल नाउन बोलते हैं। अभी आपको यहाँ पर कुछ पिक्चर दिया गया है, इस पिक्चर में बर्थडे पार्टी चल रही है, तो यहाँ पर कुछ नाउन कॉमन नाउन है, तो आपको यहाँ देखकर फिलअप करना है। Thank you.